नमस्कार, आपके साथ मैं हूं Pooja Parmar. आप देख रहे हैं the fact India. विधानसभा चुनाव से पहले ही ED राजस्थान में फुल एक्टिव है। कोचिंग सेंटर्स पर तो नजर है ही, कलाम कोचिंग की वजह से तो कांग्रेस प्रदेशाध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा की भी मुश्किलें बढ़ा दी हैं। उधर जयपुर में शासन सचिवालय के पीछे योजना भवन के बेसमेंट में सूचना प्रौद्योगिकी विभाग की बंद अलमारी से दो दशमलव इकतीस करोड़ रुपए कैश और एक किलो सोने की सिल्ली बरामदगी के प्रकरण में प्रवर्तन निदेशालय की टीम ने विभाग की सचिव आनंदी के नाम पर नोटिस जारी कर D O I T commissioner Indrajit को थमा दिया है। नोटिस के जरिए पूछताछ के लिए सचिव आनंदी को ED ऑफिस में तलब किया गया है। सोलह अगस्त को ED की टीम जयपुर में सचिवालय के पीछे स्थित योजना भवन में D O I T office के अफसरों को नोटिस देने पहुंची थी। योजना भवन के बेसमेंट में सरकारी अलमारी से दो करोड़ से ज्यादा कैश और एक किलो सोने की सिल्ली मिलने से पूरे मामले में राजस्थान पुलिस ने ए सी बी को मामला था वो सौंपा था। लेकिन अब ED ने राजस्थान सरकार के डिपार्टमेंट ऑफ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की सचिव आनंदी के ऑफिस में नहीं मिलने पर उनके नाम से जारी नोटिस I T commissioner Indrajit को थमा दिया है। नोटिस के जरिए आनंदी को ED ऑफिस में पूछताछ के लिए बुलाया गया है। ED की एक टीम इससे पहले शासन सचिवालय भी पहुंची और अतिरिक्त मुख्य सचिव अखिल अरोड़ा और I T सचिव आनंदी से मिलने की कोशिश की थी, लेकिन दोनों अफसर ऑफिस में मौजूद नहीं मिले थे। ED ने D O I T के निलंबित ज्वाइंट डायरेक्टर वेद प्रकाश यादव से चार दिन की रिमांड पर कड़ाई से पूछताछ की है। नकदी और गोल्ड को लेकर ED टीम ने कुछ गोपनीय जानकारी भी जुटाई है। भ्रष्टाचार का पैसा और सोना किसका था, इसे लेकर पूछताछ के बाद नोटिस से बड़े सवाल भी खड़े हुए हैं। सूत्रों के मुताबिक वेद प्रकाश यादव की रिमांड लेने से ही राज्य के कई अधिकारियों को ED की सर्च, इन्वेस्टिगेशन और नोटिस समेत संभावित कार्रवाई की भनक लग गई थी। सीएम ने भी कहा था कि बेवजह परेशान करने ED वाले कुछ अफसर आते हैं, उनको ऊपर से इशारा होता है, लेकिन हम ED से नहीं डरेंगे। इसके बाद सोलह अगस्त को कई अधिकारी ऑफिस नहीं पहुंचे तो जानकारी में आया है कि ED ने नोटिस उनके घर पर भिजवा दिए हैं। शासन सचिवालय के पीछे राज्य सरकार की योजना भवन के बेसमेंट की सरकारी अलमारी में बीस मई दो हज़ार तेईस को ही एक कर्मचारी की ओर से चाबी नहीं मिलने पर पुलिस की मौजूदगी में अलमारी तोड़ने पर दो करोड़ तीस लाख रुपए और एक किलो सोने की स्विस सिल्ली बरामद हुई थी। राजस्थान पुलिस में कार्रवाई के बाद ए सी बी को इक्कीस मई को मामला ट्रांसफर कर दिया गया था। सी सी टी वी खंगालने पर ए सी बी ने D O I T के ज्वाइंट डायरेक्टर वेद प्रकाश यादव को अलमारी में लॉक खोलकर बैग रखते और माल निकालते रखते देख लिया था। ए सी बी पूछताछ में वेद प्रकाश यादव ने कैश और सोने के सोर्स और कालाधन किसका है इस बारे में कुछ भी नहीं बताया। तो ए सी बी ने उसे तेईस मई को गिरफ्तार करके कोर्ट में पेश किया, जहां से कोर्ट ने उसे जेल भेज दिया। फिर वेद प्रकाश जमानत पर जेल से बाहर आ गया। तब ED ने एक्शन शुरू किया और उसे नौ अगस्त को गिरफ्तार कर फिर से कोर्ट में पेश किया। ED को कोर्ट ने उसका चार दिन का रिमांड दिया था। रविवार को रिमांड अवधि खत्म होने पर वेद प्रकाश को फिर से कोर्ट में पेश किया तो कोर्ट ने उसे जेल भेज दिया है। वेद प्रकाश से हुई पूछताछ में ED को कई अहम जानकारियां मिली हैं, जिसके आधार पर अब ED की टीम अन्य सीनियर अफसरों पर शिकंजा कसने में जुट गई है। ताज़ा खबरों के लिए विजिट करें the fact India की वेबसाइट और डाउनलोड करें the fact India app.